हेलो एवरीवन, इतिहास कक्षा 12 के लिए मॉडल पेपर में देखेंगे हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो पहला प्रश्न हमें है यहाँ पर, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव से शुरुआत करेंगे। गांधी जी ने अपना पहला सत्याग्रह कहाँ किया था? ऑप्शन है दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया और दक्षिणी भारत। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन दो, दक्षिण अफ्रीका में किया था। आप कमेंट बॉक्स में अपने आंसर भेजते जाइए और चेक भी करते जाइए। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? ऑप्शन है एक लाहौर में, दो अमृतसर में, तीन कराची में और चार है कलकत्ता में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। नेक्स्ट है तीसरा प्रश्न, काला विधेयक किसे कहा जाता है? ऑप्शन एक है इल्बर्ट बिल, ऑप्शन दो है रॉलेट एक्ट, ऑप्शन तीन है शिक्षा बिल और ऑप्शन चार है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन दो, रॉलेट एक्ट को काला विधेयक या काला कानून के नाम से जाना जाता है। इसकी PDF आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिलेगी, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चौथा प्रश्न है, अमृतसर में जलियांवाला बाग कांड कब हुआ था? जो जलियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था ये अमृतसर में हुआ था, अभी हमने देखा पहले। और कब हुआ था? ऑप्शन आपके पास है, पहला तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, दूसरा है चौदह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, फिर है सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस और फिर है पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन एक, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अमृतसर के जलियांवाला बाग कांड में जनरल डायर ने निहत्थे लोगों पर गोलियां बरसाई थी, इसे ही जलियांवाला बाग हत्याकांड कहते हैं। पांचवा प्रश्न है, कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा अपने किस अधिवेशन में की थी? तो ऑप्शन है कि सूरत अधिवेशन, लाहौर अधिवेशन, बंबई अधिवेशन या नागपुर अधिवेशन। तो कांग्रेस ने, इनके प्रतिवर्ष एक अधिवेशन होता था, तो उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर अधिवेशन हुआ था इसमें कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा कर दी थी। छठा प्रश्न है, कानपुर में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? कानपुर में विद्रोह का नेतृत्व नाना साहब ने किया था। नाना साहब पर हमने कल भी एक प्रश्न बनाया था और इसी प्रकार के महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षा में पूछे जाने लायक प्रश्न है आपको इस पूरी सीरीज में मिलते रहेंगे। और इस सीरीज में आपको पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, हिंदी साहित्य, हिंदी कंपलसरी और इंग्लिश कंपलसरी के वीडियोस मिलेंगे। नेक्स्ट सातवां प्रश्न है, अंग्रेजों ने अवध के नवाब वाजिद अली शाह को गद्दी से क्यों हटा दिया था? तो देखिए, मात्र इस नाम पर हटा दिया था अंग्रेजों ने अवध के नवाब वाजिद अली शाह को, यह कहते हुए गद्दी से हटा दिया था कि वे अच्छी तरह शासन नहीं चला रहे हैं, इसलिए उन्हें हटा दिया। आठवां प्रश्न है, प्राय राजा शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था?
तो राजा शब्द का औपनिवेशिक शासनकाल की बात है, राजा शब्द का प्रयोग शक्तिशाली जमींदारों के लिए किया जाता था, उनको राजा कहा जाता था। नौवां प्रश्न है, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? संथालों का नेतृत्व किसने किया था? तो संथाल विद्रोह का नेता था सिद्धू मांझी, ये इनके नेतृत्व करता था। दसवां प्रश्न है, ब्रिटेन में कपास आपूर्ति संघ की स्थापना कब हुई थी? तो ब्रिटेन में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में ब्रिटेन में कपास आपूर्ति संघ की स्थापना हुई थी। इसी से मिलता जुलता एक दूसरा प्रश्न है, मैनचेस्टर कॉटन कंपनी कब बनाई गई थी? तो मैनचेस्टर कॉटन कंपनी अठारह सौ उनसाठ में बनाई गई थी। दो सालों का डिफरेंस है, याद रखिएगा। ब्रिटेन कपास आपूर्ति संघ अठारह सौ सत्तावन और भारत का स्वाधीनता आंदोलन जो प्रथम हुआ था भारत में, वो भी अठारह सौ सत्तावन है, और उसके दो साल बाद में अठारह सौ उनसाठ में जो है वो मैनचेस्टर कॉटन कंपनी बनाई गई थी। नेक्स्ट है, विजयनगर साम्राज्य पर कुल कितने वंशों ने शासन किया था? तो विजयनगर साम्राज्य जिसकी स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी, इस साम्राज्य पर कुल चार वंशों ने शासन किया था। वो इस प्रकार है, संगम वंश, सुलुव वंश, तुलुव वंश और अराविदु वंश। अगला प्रश्न है, हजारा राम मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर है कि हजारा राम मंदिर विजयनगर के राजकीय केंद्र में स्थित था। विरूपाक्ष कौन थे? विरूपाक्ष विजयनगर राज्य के संरक्षक देवता तथा शिव का ही एक रूप माने जाते थे। और चौदहवां प्रश्न है, विजयनगर राज्य के किन्हीं दो प्रमुख मंदिरों के नाम लिखिए। विजयनगर राज्य के दो प्रमुख मंदिरों में से एक है विरूपाक्ष मंदिर और दूसरा है विट्ठल मंदिर। अगला प्रश्न है पंद्रहवां, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? खालसा पंथ जिसे पवित्रों की सेना भी कहा जाता है, इसकी स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने की थी। गुरु गोविंद सिंह सिख धर्म के दसवें गुरु हुए थे। नेक्स्ट और अंतिम प्रश्न है, शंकर देव कौन थे? तो भक्ति काल की बात है, शंकर देव पंद्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में असम में वैष्णव धर्म के मुख्य प्रचारक थे। तो ये थे हिस्ट्री के महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए, अपने मित्रों के साथ भी इसे शेयर करिए और इसी प्रकार की वीडियो सीरीज के लिए लगातार हमारे साथ बने रहिए वार्षिक परीक्षा तक। धन्यवाद।